Hello everyone, welcome to my channel my English book. और आज के वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ 2023 में होने वाले NTA UGC NET के बारे में सारी डिटेल्स कि क्या इसका फॉर्म भरने का तरीका है, कब से फॉर्म शुरू हो रहे हैं और आपका पेपर किस तरीके का होगा, सिलेबस, ये सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। सो ये कंप्लीट ब्रोशर है जो आप स्क्रीन पर अभी देख रहे हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं डेट्स वगैरह की कि डेट्स कब से शुरू हैं। आप जो अपने ऑनलाइन फॉर्म है 29 दिसंबर से 17 जनवरी 2023 तक आप अपने फॉर्म्स को फिल कर सकते हैं। एग्ज़ाम फ़ीस आपकी जो सबमिट हो सकती है उसकी लास्ट डेट है 18 जनवरी 2023, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर आप ये देख सकते हैं, ये फ़ीस का स्ट्रक्चर यहाँ पर दिया गया है, अलग अलग कैटेगरीज के लिए फ़ीस स्ट्रक्चर है। और यहाँ पे आपको बताया गया है कि आप करेक्शन कब कर सकते हैं, ठीक है, 19 जनवरी से 20 जनवरी तक आप कर सकते हैं। आपके जो आपके जो एग्जामिनेशन सेंटर्स होंगे फरवरी के फर्स्ट वीक में आपको अलॉट कर दिए जाएंगे। एडमिट कार्ड आप डाउनलोड कर सकते हैं फरवरी के सेकंड वीक में। एग्जामिनेशन डेट्स आपकी 21 फरवरी से 10 मार्च के बीच रहेंगी। और जो आपका एग्ज़ाम होता है, ड्यूरेशन ऑफ एग्ज़ाम, वो तीन घंटे यानी कि 180 मिनट होता है। दो शिफ्ट में ये एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाता है। जो फर्स्ट शिफ्ट है उसकी टाइमिंग होती है 9 बजे से 12 बजे और जो सेकंड शिफ्ट है उसकी टाइमिंग होती है 3 बजे से 6 बजे, ठीक है। ये सारी चीज़ें वैसे एडमिट कार्ड के ऊपर भी लिखी होती है, बट यहाँ पर थी तो मैंने आपके सामने ये इनको डिस्कस कर दिया है, ठीक है। बाकी और देखते हैं इसमें हमें क्या क्या बताया गया है। मैंने जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको मैंने हाईलाइट करके रखा हुआ है। ये पूरा आपका प्रोसीजर है कि आप किस तरीके से अपने Application Form को फिल कर सकते हैं, किस तरीके से आपका फ़ोटो होना चाहिए जो अपने फॉर्म पर लगाएंगे, ठीक है। ये सारी अब देखिए मैंने यहाँ पर ये चीज़ें हाईलाइट करके रखी हुई है। सबसे पहली जो आपकी चीज़ है वो ये है कि NTA UGC NET का एग्ज़ाम सीबीटी होता है, यानी कि कंप्यूटर बेस्ड होता है। अगर आप first time NTA UGC NET का एग्ज़ाम अटेम्प्ट कर रहे हैं तो मैं आपको बता देती हूँ ये कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होता है। इसमें दो पेपर आपके होते हैं, सब्जेक्ट आपका कोई भी हो, आपको एक जर्नल पेपर मिलता है, ठीक है। एक आपका जर्नल पेपर रहेगा और जो सेकंड वाला है ये आपका आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड रहेगा। दोनों पेपर बिना ब्रेक के आपको सॉल्व करने होते हैं। कंप्यूटर पर दोनों पेपर आपके सामने आ जाते हैं। दोनों पेपर को सॉल्व करने के लिए आपको 180 मिनट मिलते हैं। तो पहले वाले में आपको मिलेंगे 100 मार्क्स का 50 क्वेश्चन मिलेंगे, दूसरे में आपको 100 क्वेश्चंस मिलेंगे 200 मार्क्स के।
उसके बाद आपका medium of question paper Hindi और इंग्लिश दो भाषाओं में आपका ये पेपर होगा। आपको अपनी उसमें चूज़ करनी होती है लैंग्वेज, वो तो जब आप फॉर्म फिल करेंगे आपको पता चल जाएगा। आपका अब आती है मार्किंग स्कीम। हर क्वेश्चन दो नंबर का होता है, इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। और इसके लिए जो आपकी क्वालिफिकेशन है, आपके पास मास्टर डिग्री होनी चाहिए उस सब्जेक्ट में जिस सब्जेक्ट से आप N T U G C NET का फॉर्म फिल करते हैं। 55% मार्क्स के साथ आपके पास मास्टर डिग्री होनी चाहिए। ये मेन को इसकी मेन क्वालिफिकेशन है। बाकी और भी बहुत सारी क्वालिफिकेशंस दी गई है। आप इस ब्रोशर को अपना N T U G C NET का फॉर्म फिल करने से पहले आप भी इस ब्रोशर को एक बार ध्यान से काफ़ी डीपली आप स्टडी कर लीजिएगा, कहीं आपका कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट मिस ना हो जाए। ठीक है, मैंने भी कुछ यहाँ पे मेन मेन चीज़ों को हाईलाइट करके रखा हुआ है। देखिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिए गए हैं जो आपको ध्यान में रखने हैं जब आप अपने N T U G C NET के Application Form को फिल करेंगे। सो यहाँ पर ये पॉइंट नंबर 8.8 को भी आप काफ़ी डीपली और अच्छे से स्टडी कीजिएगा। ठीक है, ये सारे आपको पता होने चाहिए। और ये ध्यान रखिएगा आपको क्या क्या चीज़ें अपने पास निकाल लेनी है जब आप उसको फॉर्म को फिल कर देंगे। फोर प्रिंट्स आउट आपके कंफर्मेशन पेज के प्रूफ आपको अपने फीस पेड का निकाल लेना है। ठीक है, फोटोग्राफ्स आपको अपने अच्छे से देख लेने हैं, नेम फोटो वगैरह ये सब चीज़ें आपको अच्छे से चेक कर लेनी है जब आप अपना N T U G C NET का फॉर्म फिल करेंगे। ठीक है, यहाँ पर आपको एडमिट कार्ड से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिए गए हैं। अच्छा, एक ये वाला काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट मुझे लगा जो मैं आपके लिए हाईलाइट करके लाई हूँ कि आप जब अपना एग्ज़ाम देने जाते हैं तो आपको अपने एग्ज़ाम सेंटर पे अपने साथ क्या लेके जाना है। तो देखिए, आपको अपने साथ एक आपका एडमिट कार्ड की प्रिंटेड कॉपी लेके जानी है, आपको एक वन पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ लेके जाना है। फोटोग्राफ कौन सा होगा, वही वाला होगा जो आपने अपने Application Form पे लगाया हुआ है। और इनमें से कोई एक डॉक्यूमेंट आपको लेके जाना है, PAN card, driving licence, voter ID, passport, Aadhaar card, इनमें से कुछ एक लेकर जाइएगा। पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट है तो उसको लेकर जाइएगा। ठीक है, और आपको अपने एग्जामिनेशन सेंटर पर दो घंटे पहले पहुंच जाना है। एग्ज़ाम शुरू होने से क्यों एग्ज़ाम शुरू होने से पहले दो घंटे पहले आपको पहुंचना है, क्योंकि वहाँ पे आपकी बाकी चीज़ें, आपकी चेकिंग वगैरह होती है, फ्रिस्किंग वगैरह होती है, उन सब में भी आपका काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है। उसके बाद इस ब्रोशर में बताया गया है कि आपकी किस तरीके से एग्ज़ाम के बाद प्रोविजनल आंसर की आती है, ठीक है, और आपको किस तरीके से उसमें पे करना होता है अगर आपको किसी क्वेश्चन के ऊपर ऑब्जेक्शन है तो। मैं मेन मेन पॉइंट्स को मैंने एक्सप्लेन किया है, बाकी एक बार और चीज़ें आप अपने आप से भी खुद अच्छे से रीड करके देख लीजिएगा। और मैं अपने चैनल पे हमेशा N T U G C NET के रिगार्डिंग वीडियोस लेकर आती रहती हूँ। ठीक है, इंग्लिश मेरा सब्जेक्ट है, इंग्लिश के रिगार्डिंग भी मैं चीज़ें लेकर आती रहती हूँ N T U G C NET की। सो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए बेल। और अगर आपकी कोई क्वेरी है then आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके भी पूछ सकते हैं।
और यहाँ पर देखिए हमारे पास सब्जेक्ट्स आ गए हैं, 83 सब्जेक्ट्स का ये जो एग्ज़ाम होता है एनटीए कंडक्ट कराता है। सो इसमें जो इंग्लिश है, इंग्लिश का कोड आप देख लीजिए, इंग्लिश का जो कोड है, सब्जेक्ट कोड है, that is 30। ठीक है, यहाँ पे सारे सब्जेक्ट्स का कोड है, मैंने इंग्लिश का बताया है क्योंकि मेरा सब्जेक्ट इंग्लिश है। For more videos do not forget to like, share and subscribe.